आज मैं आपको सबकी फेवरेट स्ट्रीट स्टाइल आलू की टिक्की चाट की रेसिपी बताने वाली हूँ, जो कि बेहद सिंपल तरीके से घर पर बन जाती है। बिल्कुल वही क्रिस्पीनेस होती है इसमें और बहुत ही बढ़िया बनती है। तो इसके लिए सबसे पहले हम बनाएँगे आलू टिक्कियाँ, उसके बाद ऊपर से डालेंगे चटपटी तीखी चटनियाँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फटाफट से इस चटपटी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यम्मी और क्रिस्पी आलू tikki बनाने के लिए यहाँ मैंने 300 ग्राम आलू लिए हैं, जिन्हें मैंने बॉयल कर लिया था। और बॉयल करने के बाद जब आलू ठंडे हो गए थे रूम टेम्परेचर पर, तो मैंने इन्हें एक दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। फ्रिज में रखने से क्या होता है कि जो भी आलू में से एक्स्ट्रा नमी होती है वो निकल जाती है और उसकी वजह से जो हमारी आलू टिक्कीज़ होती हैं वो एकदम सुपर क्रिस्पी बनेंगी। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है फ्रेंड, कभी भी फ्रेशली बॉइल्ड पोटैटोज़ मत यूज़ कीजिएगा आलू tikki के लिए। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे सारे मसाले। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इसके बाद एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने से जो हमारी आलू टिक्कीज़ हैं उनका कलर एकदम मार्केट वाले लुक में आएगा। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो बड़ा चम्मच फ्रेश धनिया कटा हुआ। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ थोड़ा सा काला नमक और साथ में थोड़ा सा सादा नमक, यानी कि रेगुलर नमक जो हम घर में यूज़ करते हैं। और यहाँ मैं ले रही हूँ एक बड़ा चम्मच नींबू का रस। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप इसमें आधा बड़ा चम्मच आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकती हैं। अब हम यहाँ पर आलूओं को थोड़ा सा मैश कर लेते हैं। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो इस टिक्की को बना देगा एकदम क्रिस्पी और जो टिक्की का मुख्य इंग्रेडिएंट है वो है चावल का आटा। तो मैं यहाँ ले रही हूँ छः से सात बड़े चम्मच चावल का आटा। हमें इसे एक साथ नहीं डालना है, हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे। चावल का आटा मैंने घर पर ही तैयार किया है। चावल को मैंने क्या किया, मिक्सी में चला लिया एक से दो मिनट तक, एकदम बारीक पाउडर बन गया जो बिल्कुल तैयार है और मैं वही यूज़ कर रही हूँ। चावल के आटे को थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे और इसमें मिक्स करते जाएंगे। अगर चावल का आटा ना हो तो आप इसमें सूजी भी यूज़ कर सकते हैं। सूजी को एक बार मिक्सी में चला लीजिए, फिर यूज़ कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है, बिल्कुल आटे जैसा हो चुका है हमारे आलू का मिक्सर बिल्कुल तैयार है।
तो अब हम इसका छोटा छोटा पोर्शन ले लेंगे अपने हाथों में और इसको रोल करना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले इसका एक लड्डू बना लीजिए, यानी कि इसका गोला बना लीजिए। इस तरह से एक स्मूथ गोला होना चाहिए और फिर हम इसे हथेली पर रखकर हल्के हल्के हाथ से दबाकर फ्लैट कर लेंगे। तो एक टिक्की हमारी रेडी है। इसी तरह से हम सारी टिक्कियाँ बना लेंगे। और अगर आपके हाथ में टिक्कियाँ चिपक रही हैं तो आप अपने हाथ में तेल लगाकर भी टिक्कियाँ बना सकते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पर ये दूसरी टिक्की भी बना ली है और इसी तरह से मैं सारी टिक्कियाँ बना लूँगी। तो यहाँ पर हमारी सारी टिक्कियाँ बन चुकी हैं। अब हम इन्हें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए, हमारी टिक्कियाँ एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हुई हैं। आप चाहें तो इन टिक्कियों को दो से तीन दिन के लिए फ्रिज में स्टोर भी कर सकती हैं इस स्टेज पर। और जब आपका मन हो फ्राई करने का तो आप फ्राई कर सकती हैं। अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो यहाँ मैंने कढ़ाई ली है और कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल लिया है और अब हम एक एक करके टिक्कियाँ फ्राई करेंगे। आप चाहें तो शैलो फ्राई भी कर सकती हैं, बट उसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए यहाँ पर मैं डीप फ्राई कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपनी एक टिक्की ऑयल में डाल दी है और अब हम इसको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। टिक्कियाँ फ्राई करते टाइम अपना फ्लेम लो रखें, जिससे टिक्की अंदर तक सही से फ्राई हो जाए। और जब अंदर तक सही से फ्राई हो जाएगी तो टिक्की एकदम क्रिस्पी क्रंची बनेगी। तो मैंने जो यहाँ पर टिक्की डाली थी वो एक साइड से अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो अब हम इसे सही से पलट लेंगे और दूसरी तरफ से भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए, हमारी एक टिक्की फ्राई हो चुकी है। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है इसका। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो मैं यहाँ पर टिश्यू पेपर का भी यूज़ कर रही हूँ, जिससे टिक्की में जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो भी निकल जाए। तो अब मैं दूसरी टिक्की डाल रही हूँ, इसे भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो हमारी दो टिक्कियाँ रेडी हो चुकी हैं। अब हम इसी तरह से सारी टिक्कियों को फ्राई कर लेंगे। तो मैंने इसे भी प्लेट में निकाल लिया है। अब मैं आपको हाथ से दिखा देती हूँ कि देखिए हमारी कितनी बढ़िया तरीके से टिक्कियाँ फ्राई हुई हैं। तो यहाँ सारी टिक्कियाँ अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनी हैं सारी टिक्कियाँ। इसकी क्रिस्पीनेस सुनाती हूँ आपको। आपको आवाज़ से ही पता लग रहा होगा कि हमारी टिक्कियाँ कितनी क्रिस्पी बनी हैं।
आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकती हैं किसी भी सॉस के साथ या दही के साथ। फ़िलहाल मैं यहाँ पर आलू टिक्की चाट बना रही हूँ, तो अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ एक प्लेट में टिक्की को ले लिया है। अब मैं इसमें बॉइल्ड छोले डाल रही हूँ, लगभग तीन चार बड़े चम्मच। आप चाहें तो ज़्यादा भी इसमें छोले ऐड कर सकती हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ चाट मसाला पाउडर। अगर आप चाट मसाला पाउडर बनाना चाहती हैं तो मैंने इस पर वीडियो बना रखी है और इसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से मेरी इस वीडियो की रेसिपी देख सकती हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरी चटनी। अगर आप हरी चटनी की रेसिपी भी देखना चाहती हैं तो मैंने इस पर भी वीडियो बना रखी है और इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से मेरी इस बढ़िया सी हरी चटनी की रेसिपी देख सकती हैं। अब हम डालेंगे इसमें दही। दही को मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया है और अब हम इसमें डालेंगे इमली की मीठी चटनी। तो अगर आप मीठी चटनी बनाना चाहती हैं तो मैं इस पर भी वीडियो बना चुकी हूँ और इसका लिंक भी मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप मेरी इस बढ़िया सी यम्मी चटनी की रेसिपी भी देख सकती हैं। तो अब मैं लास्ट में डाल रही हूँ इसमें ग्रेटेड रेडिश यानी कि कद्दूकस की हुई मूली, ये ऑप्शनल है। तो लीजिए तैयार है हमारी एकदम स्ट्रीट स्टाइल मार्केट जैसी क्रिस्पी क्रंची आलू की टिक्की चाट। तो फ्रेंड्स, I hope आपको आज की मेरी आसान और चटपटी आलू टिक्की चाट की रेसिपी पसंद आई। अगर हाँ तो लाइक तो ज़रूर बनता है और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा।